अमेरिका में सत्ता परिवर्तन की ओर है और जल्द ही डॉनल्ड ट्रम्प नए राष्ट्पती का कारिभार संभालेंगे ऐसे में भारत और अमेरिका के रिष्टों को लेकर तमाम चर्चाय शुरू हो गई है इस बीच अमेरिका में उबामा प्रिशासन ने साफ कर दिया है कि भारत उसका अहम सयोगी है और बना रहेगा अमेरिका ने कहा है कि उबामा प्रिशासन के बाकी कारिकाल में जिपक्षी संबंदों को और मजबूत बनाने पर पूरा ध्यान के इंडित करेगा विलिश मंतराले की प्रवक्ता जौन किर्भी ने कहा कि हमारे भारत के साथ आज जिस तरह के संबंध हैं हम उनका महत्तु समझते हैं और उनका बहुत संबान करते हैं हमने इन संबंधों में सुधार के लिए और इन्हें मजबूत बनाने के लिए कड़ी मिनत की है मैं आपको बता सकता हूँ कि उबामा के शेश कारिकाल में कुछ भी नहीं बदलेगा नए राश्टपती के कारबार सभानने के बाद क्या होता है इस बारे में नया प्रशासन ही बात करेगा उन्होंने कहा कि इस बात को लेकर कोई प्रशन खड़ा नहीं होता कि भारत विश्व के इस हिस्से में अहम साजीदार है और बना रहेगा ये मजबूत ये पक्षी संबंद बनाय रखने की आवशक्ता है आपको बता दें कि उबामा का कारेकाल जनवरी में समाप्त हो जाएगा जिसके बाद 20 जनवरी को डानल्ड टरम्ब अमेरिका के राष्टपती पत को सभालेंगे बामा प्रशार सान ने साफ कर दिया है कि जब तक उनकी सरकार है तब तक भारत अमेरिका के रिष्टों में कोई बदलाव नहीं आएगा लेकिन अब देखना ये होगा कि टरम्ब के राष्टपती बनने के बाद उनकी नीती क्या होगी देखते रहे दिबी लाइफ